सर, आज आपका रायबरेली chandapur आना हुआ। पहले तो यात्रा के बारे में बताइए कि आप वहाँ से आज उत्तर प्रदेश की सरजमी में आए हैं, क्या कहेंगे?
आज हम लोग जिस परिस्थितियों से गुजर रहे हैं, उत्तर भारत के लोग, कृषि क्षेत्र में लगातार गिरावट, किसानों की घटती आय, किसान किसानी के क्षेत्र में जो नए प्रयोगों के ज़रूरत है, उस संदर्भ में हम लोग लगातार यात्रा कर रहे हैं कि हम लोग किस तरीके से जो हमारी समस्या है उससे हम निजात पाएँ।
जी। हम्म। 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 हम्म।
एक आप मान सकते हैं कि उस दौर में जब कहा जा रहा था कि 2022 में हम किसानों की आय को दो गुना कर देंगे और जो परिणाम आए हैं, जो राष्ट्र आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो रिपोर्ट जारी किए हैं, वो पिछले आठ साल में केवल आठ प्रतिशत ग्रोथ का एक अंदाजे से, मैं उस उस आंकड़े से भी सहमत नहीं हूँ, इसलिए क्योंकि जो कैलकुलेशन है, जो डेटा है सरकार के पास, वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर है, जबकि सभी को पता है किस तरीके से बिहार हो या Uttar Pradesh, minimum support price एक छलावा है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
20-25 परसेंट से ज़्यादा किसानों की उस पर खरीद नहीं होती, जिनकी खरीद भी होती है उसमें भी कई तरीके से षड्यंत्र के जरिए जो स्थानीय जो अधिकारी हैं उससे पैसे की कटौती कर लेते हैं।
जी।
ये सर्वविदित तथ्य है। इस ऐसी परिस्थिति में एकजुट होना होगा सभी लोगों को अपने मुद्दों पर कि हमको बिहार को, उत्तर प्रदेश को, उत्तर भारत को कहाँ लेकर जाना है। अगर हम नहीं सच-, सचेत हुए आने वाले वक्त में, तो हमारी पीढ़ियाँ, आने वाली पीढ़ियाँ मुझ जैसे लोगों को माफ़ नहीं करेंगी कि आप वक्त रहते लोगों को आगाह नहीं किया।
अच्छा, लगातार आप, अ, बिहार प्रदेश के जो मुख्यमंत्री nitishkumar उन पर हमला बोल रहे हैं और एक मंत्री होते हुए भी आपने लगातार अपने विभाग के ऊपर बहुत सारे सवाल उठाए, क्या कहेंगे, ऐसा क्या हो गया कि आप सीधे सीएम पर आप हमलावर हो गए, उनके ऊपर कटाक्ष करने लगे?
देखिए, ये आप जो न-, नई परिस्थितियों के बारे में आप चर्चा कर रहे हैं, तथ्य यह है कि हम लोग जब पिछले सत्रह सालों से जब से मुख्यमंत्री हैं, हम लोग लगातार हमेशा कई अवसरों पे उनकी विफलताओं को उजागर किया।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आपको याद होगा कि जो भारत सरकार ने जो तीन नए कृषि कानून को लाने का काम किया था, उसका मॉडल ड्राफ्ट nitishkumar कृषि मंत्री के तौर पे 2000 में लाए थे और जब कामयाब नहीं हुए, वाजपेयी जी की सरकार के साथ वो delhi में थे, कामयाब नहीं हुए, लेकिन जब वो बिहार वापस मुख्यमंत्री के तौर पे जाते हैं 2005 में, तो पहला nitishkumar का काम होता है कि वह बिहार में 2006 में कृषि कानून को ख़त्म कर देते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
जिस कानून को मोदी जी को ख़त्म करने में 2020 में आकर करते हैं, वो काम nitishkumar 2006 में करते हैं।
हम्म।
अब सवाल यह है कि देश भर के तमाम जो किसान हमारे लीडर हैं और किसान आंदोलन से जुड़े हुए लोग के सामने एक बिहार को मॉडल के रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया के द्वारा।
जी।
क्या है कि बिहार में कृषि कानून नहीं है तो बिहार की स्थिति में क्या बदलाव आ गया? सच ये है कि बिहार के किसान अगर पंजाब के मुकाबले जहाँ मिनिमम सपोर्ट प्राइस की गारंटी है, तुलना में 600 प्रतिशत आय का अंतर है। ये कोई साधारण आय का अंतर नहीं है।
हम्म हम्म।
बिहार के किसान से पंजाब के किसान का छः गुना आमदनी। एक सुनने में जितना आसान लगता है, उसको अगर महसूस करिएगा उसके ताप को, तो आपको लगेगा कि फिर बिहार के किसान ज़िंदा कैसे हैं। क्योंकि बिहार के किसान बहुत जुझारू हैं और अपने मेहनत के बदौलत अपने राज्य से लेकर देश के सभी क्षेत्रों में अपना कई तरीके से अपना अपने श्रम के बदौलत वो अपने रोजी रोटी और साधन जुटा लेते हैं। लेकिन इसका मतलब नहीं है कि किसी कृषि कानून जो बिहार में जो रद्द हुआ उससे बिहार को कोई फ़ायदा हुआ। अगर बिहार को फ़ायदा होता तो पंजाब के मुकाबले बिहार बेहतर प्रदर्शन करता। लेकिन सबको मालूम है कि बिहार में सबसे ज़्यादा पलायन कहीं है किसी एक राज्य के भीतर। चौदह करोड़ आबादी में चार करोड़ लोग पलायन कर गए अपने रोज़गार के खोज में, और देश के कई हिस्सों में आप देखेंगे उनको, और कितनी मुश्किल हालात में वो जीते हैं जिसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते। आप कश्मीर में देखिए उनकी हत्याएँ हुई, आप असम में देखिए उनकी हत्याएँ हुई, क्योंकि जो ये लोग बिहार से माइग्रेट करते हैं वो उनके काम को आप समझ सकते हैं कि वो आ, आप उनको कामगार के रूप में चिन्हित कर सकते हैं, क्योंकि वो कोई नीचे एकदम नीचे, तो वो अपने जीवन यापन सड़क के किनारे करते हैं, टेंटों में करते हैं। वो आसान होता है उनको लक्ष्य करके कर करके दुर्घटना के लिए। आप कश्मीर में भी देखे होंगे या आसाम में देखे होंगे या आप तमिलनाडु में सुने होंगे, ये लगातार उनके उन पे जुल्म होते हैं। तो बिहार फिर आगे कैसे है? मैं उस आदमी जो बिहार का मुख्यमंत्री, आज का मुख्यमंत्री, पिछले सत्रह सालों से लगातार रहने वाले मुख्यमंत्री को कैसे मैं उनको कहूँ कि वो अच्छा काम कर रहे हैं? स्वाभाविक है कि अपने मुद्दे पर हैं, पार्टी के मुद्दे पर हैं, उस पर हम आगे बढ़ेंगे और तब तक जब तक कि उनका इस्तीफा बिहार से नहीं हो जाता।
अच्छा, अमूमन देखा गया है कि मंत्रालय मिल जाता है मंत्री को तो फिर अपने ही मंत्रालय के ऊपर आपने बहुत सारे सवालिया निशान उठाए और मुख्यमंत्री nitishkumar पे बहुत सारी बातें कही, तो ऐसा क्या, थोड़ा मैं जानना चाहता हूँ किस तरह का आपने भ्रष्टाचार देखा अपने विभाग में आपने?
भ्रष्टाचार इस कदर था जिसको मैं उदाहरण के तौर पे देखूँ कि लोग कहते हैं कि दाल में नमक के बराबर भ्रष्टाचार होना चाहिए, लेकिन बिहार में कृषि विभाग तो नमक से ही दाल बना लेते हैं लोग, इस स्तर का है।
जी। हम्म।
सत्तर से अस्सी फीसदी पैसा विभाग का साइफन कर दिए जाते हैं सब्सिडी के नाम पर, इनपुट सब्सिडी के नाम पर। और जो मैं मानता हूँ एक किसान के रूप में कि मुझे इनपुट सब्सिडी की आवश्यकता नहीं है, देश के किसानों की मैं बात कर रहा हूँ, उसको सुनिश्चित आय की दरकार है, उसके लिए फॉरवर्ड लिंकेज का ज़रूरत है, उसको आप मंडी की ज़रूरत है, बिग स्केल की मंडी है, छोटी मंडियों से नहीं काम चलेगा। तब जा कर के आप पूरे लॉजिस्टिक चेन को ठीक करना होगा, सप्लाई चेन को ठीक करना होगा, क्योंकि हम दुनिया के, चूँकि आज बाजार कोई लोकल नहीं रह गया, जब से हम आप डब्ल्यू टी ओ रिजिम में हैं तो पूरा बाजार हो, बाजार ही ग्लोबल हो गया। और ग्लोबल बेंचमार्क के लिए हमारे पास जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, कोल्ड स्टोरेज का चेन होना चाहिए, लॉजिस्टिक सप्लाई चेन होना चाहिए, वेयर हाउसेज होना चाहिए, वो हमारे किसानों को दूर की कौड़ी है। सारा फोकस किसानों को इनपुट कॉस्ट दे करके प्रोडक्शन बढ़ाने पर है। क्यों? कि नेशनल सिक्योरिटी की के लिए सबसे ज़रूरी है फूड सिक्योरिटी, और इस देश में नेशनल सिक्योरिटी हो या फूड सिक्योरिटी, वह दोनों जिम्मेदारी किसान के कंधे पर है। वो अनाज भी पैदा करता है और घर में उसके जो बच्चे होते हैं वही सेना पर, सीमा पर जाके लड़ते हैं। यह दोनों जिम्मेदारी किसान के मत्थे, और उसकी जब, जब उसकी ज़रूरतों को हम देखें तो पता चलता है कि वह प्रतिदिन की उसकी आय इतनी भी नहीं होती कि वो सम्मानपूर्वक जीवन जी, जीवन जी सके। ऐसे विषम परिस्थितियों में आगे आना होगा सभी लोगों को। मंत्री पद आते रहेंगे, जाते रहेंगे, यह कोई लक्ष्य नहीं है, एक रास्ते का पड़ाव है। जो लक्ष्य है किसानों के जीवन में बदलाव, उस लड़ाई में मंत्री पद कई बार आएंगे, ऐसे कई बार जाएंगे, लेकिन काम जो लक्ष्य है उसको पूरा करना ही हमारा, हम लोग का मुख्य उद्देश्य रहेगा।
बिहार प्रदेश के मंत्री रहते हुए आपने इतनी आवाज़ बुलंद की, तो किस तरह का बिहार प्रदेश प्रदेश आप देखते हैं बनते हुए? आपको लगता है कि इस तरह से हमारे प्रदेश का विकास होना चाहिए, आपकी क्या सोच है उस पर?
बिहार राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से शुरू से अगड़ा, अगड़ा रहा, लेकिन मिसरूल्ड भी एक रहा है बिहार, और उसके सबसे बड़े जो खलनायक रहे हैं वो nitishkumar रहे हैं।
हम्म।
आर्थिक जो बदलाव की जो लड़ाई थी, मैं बीच में कहा भी था कि nitishkumar को इतिहास बहुत अच्छे से याद नहीं करेगा। मैं शब्द को पुनः उस शब्द का मैं उपयोग इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि उनसे बहुत उनको पीड़ा पहुंची है मुख्यमंत्री जी को, लेकिन एक बात है कि इतिहास आपको बहुत अच्छे से याद नहीं रखेगा। पद से हटते ही nitishkumar को आप मान के चलिए कि ठीक उसी तरह से याद किए जाएंगे जैसे उत्तर प्रदेश में दो दिन के लिए कोई चीफ मिनिस्टर हुए थे जगदम्बी सिंह पाल, तो उससे नीचे ही उनका इतिहास में नाम दर्ज होगा।
जगदम जगदम्बा
पंद्रह सत्रह सालों का दौर उनके लिए पूरी बिहार को बर्बाद करने के लिए के ही रूप में वो याद किए जाएँगे।
हम्म। तो आप कैसा प्रदेश चाहते हैं बने आपका बिहार प्रदेश क्या चाहते हैं कुछ जी।
बिहार सुखी प्रदेश बने, पलायन रुके, हमारी किसानों की आय इस देश में पंजाब और महाराष्ट्र के मुकाबले बेहतर हो, इसके लिए कोई विशेष प्रयास की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
थोड़े से नीतिगत बदलाव लाने हैं, क्योंकि बिहार में सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में पानी है, हमारे पास सबसे अच्छी मिट्टी है, हमारे सबसे अच्छे कामगार हैं जो अपने ही नहीं राज्य के दूसरे राज्यों की भी खेती में हाथ बटाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब ये तमाम चीज़ें मेरे लिए जब अवसर के रूप में है तो थोड़े से नीतिगत बदलाव की ज़रूरत है। बिहार में मंडी कानून को पुनर्स्थापित करना है।
हम्म।
पूरे इसेंशियल कमोडिटीज़ में हमारा प्रोक्योरमेंट में मल्टी एजेंसी और मल्टी कमोडिटी को अकोमोडेट करना होगा।
हम्म।
इससे पूरे बिहार का डेढ़ लाख करोड़ रुपए आय बढ़ेगा किसानों का एक साल के भीतर।
हम्म।
डेढ़ लाख एक बड़ी रकम होती है, लगभग राज्य के बजट के बराबर, जस्ट डबल हो जाएगा इकोनॉमी में, केवल थोड़े से प्रयास से।
हम्म।
लेकिन nitishkumar जी लगातार अडानी और अंबानी के एजेंट के तौर पे मैं जानता हूँ, ये हमारे नरेंद्र मोदी जी से भी बड़े तानाशाह और किसान विरोधी हैं और उन्हीं के साथ ही, उन्हीं के दल के साथ गठबंधन में थे। आज भी भाजपा से उनका नीतिगत झगड़े नहीं है, नीतिगत विवाद नहीं है, केवल अहम की लड़ाई है। जो सत्ता की जो अंदरूनी संघर्ष है, जिसको बिहार की जनता को जरूरत नहीं है समझने की, उस अंदरूनी जो उनके अहम के जो टकराव हैं, उसके चलते वो सत्ता छोड़ में उन्होंने जो गठबंधन को तोड़ करके नए गठबंधन बनाने का काम किया, बिहार के हित के लिए नहीं।
जी। अच्छा, अंतिम सवाल मेरा आपसे, पार्टी ने आपकी आपको नोटिस दे दिया है और आपने मंत्री पद भी छोड़ दिया है, ऐसे में क्या किसी दूसरी पार्टी में जाने के बारे में सोच रहे हैं? क्या आगे की रणनीति आपकी रहेगी? क्योंकि इस समय आपका चेहरा जो है वो बहुत पॉपुलर हो गया, लगातार लोग आपको ट्रेड कर रहे हैं, देख रहे हैं कि एक ऐसा मंत्री जिसने अपने मंत्रिमंडल मतलब अपने विभाग के खिलाफ इतना बोल दिया, तो आपने अपना क्या राजनीति के बारे में क्या सोचा, आगे क्या स्टेप हो सकता है?
जब आप देश में राजनीति में हो और देश में लोकतंत्र के लिए पार्टियाँ अपरिहार्य हैं, लोकतंत्र चलता ही है पार्टियों से, बिना पार्टियों का चलता नहीं।
जी।
लेकिन यह सही है कि केवल राजनीति के लिए दल बदल ले आदमी, इसका कोई औचित्य नहीं। जो पार्टी हमारी है उस पार्टी के साथ ही मिलकर के बिहार में और उत्तर भारत में, देश में हम लोग राजनीति में जो मुद्दों के आधार पर जिस इशूज को हम लोग लेकर आगे बढ़े हैं उसको आगे बढ़ेंगे। एक अवसर आएगा जब लोगों को महसूस होगा कि बिहार के पिछड़ेपन की सबसे जो प्रतीक के रूप में nitishkumar, जिनसे मुक्ति लोग ले लेंगे, और हमारे जो एजेंडे हैं, जो हमारे पार्टी के एजेंडे हैं, जो सत्रह सालों से नहीं, हमारे आज़ादी के बाद से लेकर समाजवादी आंदोलन के इतिहास को उठाकर देख लीजिए। और 1980 में जब पार्टी बिहार में जनता पार्टी के विघटन के बाद हमने बिहार में जो पार्टी बनी, दलित मजदूर किसान पार्टी स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर जी के नेतृत्व में, उसमें भी केंद्र किसान ही केंद्रीय मुद्दा था। आप आगे अगर चौधरी चरण सिंह के साथ लोक दल के साथ मर्जर था कर्पूरी ठाकुर जी का, तो उसमें भी एक मुद्दा, केंद्रीय मुद्दा किसान ही था। आप बीपीसी के प्रधानमंत्री के कार्यकाल के देखिए, अंतिम में वो गेहूं आयात के विरुद्ध में मुंबई पोर्ट पर वो भूख हड़ताल में उनका किडनी फेल कर गया था। आज भी हम लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत के रूप में काम करता है। हम लोग जब भी देखिएगा इतिहास में समाजवादी आंदोलन, हम किसानों की पार्टी, किसान कामगार और हम लोग कारीगर की पार्टी, हम इन्हीं मुद्दों पर लड़ते रहे हैं। हमारे लिए सत्ता महत्वपूर्ण नहीं है, विषय महत्वपूर्ण है। विषय पर आगे हम संघर्ष करेंगे। इस दौर में सत्ताएं आएंगी जाएंगी, उससे हम लोग चिंतित नहीं हैं।